Hello everyone, welcome to our channel Naukri finders. मैं हूं साक्षी आराध्या के साथ और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक इवेल्युएटर या फिर इंटरव्यूअर की जॉब के बारे में। और ये जो वैकेंसी है वो है रीलेवल बाय अनअकैडमी की तरफ से। तो इसका नाम सुनते ही आप टेंशन मत लेना कि आपको एग्ज़ाम देना होगी या टेस्ट देना पड़ेगी। इसके लिए बिल्कुल भी आपको टेस्ट नहीं देना है। गूगल फॉर्म हमको अवेलेबल हो गया है तो हम उसके थ्रू अप्लाई करेंगे। तो यदि आप इंटरेस्टेड है तो इस वीडियो का एंड तक ज़रूर देखिए, क्योंकि मैं आपके साथ पूरी डिटेल्स शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो सबसे पहले यदि आप अप्लाई करना चाहते हैं तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने ये गूगल फॉर्म खुल जाएगा। तो ये जो वैकेंसी है वो है इवेल्युएटर की या फिर इंटरव्यूअर की। तो गूगल फॉर्म फिल करना है आपको, बेसिक क्वेश्चन, बेसिक चीज़ें फिल करनी है, जैसे कि आपका ईमेल एड्रेस जो वर्किंग हो वही डाले इसमें, नेम डालना है, उसके बाद कॉन्टैक्ट नंबर, कॉन्टैक्ट नंबर के लिए भी यही चीज़ अप्लाई होगी कि जो वर्किंग कंडीशन में हो वही डालिए। हाईएस्ट लेवल ऑफ एजुकेशन आपने क्या किया है, यानी कि यहाँ पर ग्रेजुएट वाले ही अप्लाई कर सकते हैं, ट्वेल्थ पास नहीं कर सकते हैं। यदि आप ट्वेल्थ पास है तो आप हमारे दूसरे वीडियोस देख सकते हैं, उसको रेफ़र कर सकते हैं अप्लाई करने के लिए। तो इसमें ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन या फिर आपने पीएचडी करी है, एमफिल किया है तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। आपको एक्सपीरियंस कितना है वो भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं। यदि नहीं है तो आप ज़ीरो टू टू ईयर्स वाले पर क्लिक कर सकते हैं। और यदि आपके पास I have a personal computer है या लैपटॉप है तो वो यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर इंटरनेट कनेक्शन यदि आपके पास है तो उसकी क्या स्पीड रहती है आपके यहाँ पर, वो भी यहाँ पर बता सकते हैं। जैसे कि यदि आपके पास वाईफाई ब्रॉडबैंड नहीं है तो मोबाइल का हॉटस्पॉट की भी स्पीड आप बता सकते हैं कि कितनी रहती है। उसके बाद my knowledge of English language, तो इंग्लिश में आपका कितना नॉलेज है आपको वो यहाँ पर आपको बताना है। यदि आप बिगिनर हैं तो वन या टू में करिए, या आपको अच्छे से आप फ्लुएंट है बोल सकते हैं अच्छे से काफ़ी, तो फोर या फाइव दे सकते हैं आप अपने आप को। और उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी लिंक्डइन प्रोफाइल की लिंक यहाँ पर शेयर करनी है, जिससे कि वो सारी चीज़ें आपके पूरा resume देख सकते हैं कि आपने पहले कहाँ जॉब की है, क्या एजुकेशन है आपका, उस तरीके से वो, इसलिए लिंक्डइन प्रोफाइल यहाँ पर ज़रूरी है। Please share your availability on weekdays, तो आप कितने कितनी देर काम कर सकते हैं वीक डेज़ में, कितने घंटे, तो ये यहाँ पर मेंशन करना रहेगा।
और वीकेंड्स पर कितने टाइम आप काम कर सकते हैं वो भी बताना है। Please provide your current designation, तो आप जहाँ भी काम करते हैं करंट डेजिग्नेशन क्या है आपका वो बताना है। Please provide your current organisation name, यदि नहीं है तो आप यहाँ पर नो फील कर सकते हैं, पर फील करना ज़रूरी है। उसके बाद please select the industry domain relevant to your organisation, तो आप जिस भी ऑर्गेनाइजेशन में वर्क करते हैं उससे, उससे रिलेवेंट स्किल को यहाँ, सॉरी, इससे रिलेवेंट इंडस्ट्री यहाँ पर आपको करना है, सिलेक्ट करना है। फिर आप किस फील्ड में एक्सपर्टाइज हैं तो उसके बारे में यहाँ पर लिखना है आपको, जैसे कि आप ऑपरेशंस में आपको एक्सपीरियंस है या एक्सपर्ट है आप, तो उसके बारे में लिख सकते हैं, या मोबाइल डेवलपमेंट में या डाटा एनालिटिक्स में, तो ऐसी जो भी आप जिस भी फील्ड में एक्सपर्टाइज है वो सारी यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हैं। ये सब करने के बाद आपको नेक्स्ट करना है एंड उसके बाद आप अप्लाई कर लेंगे। और यही है सिंपल सा प्रोसेस अप्लाई करने का। यदि आपको कोई भी डाउट है तो आप हमको कमेंट सेक्शन में या फिर Instagram पर डीएम कर सकते हैं, हम आपकी हेल्प ज़रूर करेंगे। और thank you and have a nice day. Please like, share and subscribe our channel.